तरीवर्सस अप्लाइटU-PN, जं Brexit के दिया पच्छो तो रिवर्सस मेंकेक करेंटे के दिया है यह बयुसली यह बहुत आसानगा इफीकलट नहीं है यह डायोट है और यह reverse bias में यह plus है और यह minus है reverse bias में इसको मैंने negative से connect कर दिया इसको मैंने positive से connect कर दिया तो obviously lower the potential barrier, rise the potential barrier, increase the, अब ऐसे नहीं आपको समझ में आएगा यहां से फिर से हम बना लेते हैं, पिछली वाले में भी बना एते हैं हम लोग और यह बार-बार हम मनाएंगे, तो यहां पर यह plus की जो layer होती है, जो electron इदर गया है और यह समझना है, यहां से जो यह plus और यह minus, यह plus minus यह अलिचीज, यह P type है और N type है तो यहां से अब potential barrier बढ़ेगा या गटेगा, वह अलिचीज में देखना है तो यहां electron जादा थे और यहां पर hole जादा थे, तो concentration की वज़े से कुछ hole इधर चले गए है और इधर electron जादा थे, इधर कम थे, तो कुछ electron इधर आ गए है तो उनकी वज़े से जो electric field होगा, यहां पर खाली जगह बन जाएगी तो यहां से electric field है, अंदर वाली जो electric field है, वो इधर आएगी लेकिन जब biasing करोगे, reverse bias apply करोगे, तो इस plus वाले को minus से connect करोगे मतलब इधर plus दोगे तो और इधर minus दोगे, तो यह तो पहले से electric field थी अंदर की electric field due to potential barrier diffusion की वेज़े से और बाहर की electric field भी इधर से ही आगे, जो battery हम लगा दिये, तो net electric field क्या हो गई है तो net electric field इन दोनों का सम हो जाएगी, external plus internal, तो net electric field increase हो जाएगी तो B is equal to होता है ED, net electric field increase हो जाती है, तो जो potential barrier है वो भी increase हो जाता है और depletion layer भी increase हो जाती है, तो ये तीनों increase हो जाते है, ठीक है, तो obviously increase the majority, हाँ, rise the potential barrier, potential barrier increase हो जाता है जीवर्स बायस में, तो ये गलत है, lower नहीं होता है, increase the majority charge के लिए, बायसिंग से आप को जाता है